नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। इंदौर के शासकीय नवीन लॉ कॉलेज मामले में सहायक प्रोफेसर डॉक्टर मिर्जा मोजिज बेग को सुप्रीम कोर्ट ने अग्रिम जमानत दे दी है। मामले में अदालत ने तीन सप्ताह के भीतर राज्य सरकार से जवाब मांगा है। बेग पर कथित तौर पर धार्मिक कट्टरता फैलाने का आरोप है। प्रसिद्ध अन्नपूर्णा मंदिर इंदौर परिसर में संगमरमर से तराश कर नया मंदिर बनाया गया है। इस पर 20 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। मंदिर के निर्माण में तीन साल का समय लगा। इसका लोकार्पण तीन फरवरी को धूमधाम से हुआ। गुरुवार को 108 कलशों से मूर्तियों का अभिषेक कर मंदिर का लोकार्पण किया गया। अन्नपूर्णा मंदिर इंदौर के प्रमुख धार्मिक पर्यटन स्थलों में से एक है। परिसर में नए मंदिर का निर्माण 6600 वर्ग फीट में किया गया है। वर्तमान में मंदिर में स्थापित मां अन्नपूर्णा, कालका और सरस्वती की मूर्तियों की प्रतिष्ठा नए मंदिर में की जाएगी। विश्व प्रसिद्ध श्री महाकालेश्वर मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़ कम होने पर मंदिर प्रशासन मंगलवार से शुक्रवार तक गर्भगृह में प्रवेश देकर सामान्य जन को दर्शन कराए जा रहे हैं। मंदिर प्रशासन ने सामान्य श्रद्धालुओं को गर्भगृह से दर्शन कराने के लिए एक घंटे का समय बढ़ाया है। समय बढ़ने से अधिक संख्या में श्रद्धालुओं को लाभ मिलेगा। भोपाल में मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान जी के साथ आईपीएस एसोसिएशन मध्य प्रदेश द्वारा आयोजित आईपीएस मीट 2023 का उद्घाटन किया। इस अवसर पर DGP Shri Sudhir Saxena ji, Madhya Pradesh IPS association के अध्यक्ष श्री विपिन माहेश्वरी जी सहित अधिकारीगण उपस्थित रहे। प्रतिबंधित संगठन पीएफआई की लीगल विंग के महासचिव बासित खान को भोपाल एटीएस ने गिरफ्तार किया है। गृहमंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा जी ने कहा कि खुद को भावी मुख्यमंत्री बताने वाले कमलनाथ जी को अब उनकी ही पार्टी के सीनियर नेता आईना दिखा रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra Modi ji morning consult की रिपोर्ट में वैश्विक नेताओं की सूची में पहले स्थान पर हैं। माननीय मोदी जी की लोकप्रियता में सभी पिछड़ गए हैं। विकास की लहर हर गांव हर शहर। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने आज भोपाल में आयोजित युवा समागम कार्यक्रम में 5 फरवरी से मध्य प्रदेश में प्रारंभ हो रही विकास यात्रा का लोगो लॉन्च किया। रेल बजट में मध्य प्रदेश को 13,607 करोड़ का बजट आवंटन हुआ है, जिसमें पश्चिम मध्य रेलवे को आठ हज़ार आठ सौ चौहत्तर दशमलव सात जीरो करोड़ का बजट मिला है। पिछले बजट में चर्चा में हो रही जबलपुर से इंदौर के बीच नई रेल लाइन को इस वर्ष बजट में पाँच सौ चौदह दशमलव चार जीरो करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं, जिसमें जबलपुर से इंदौर तक 342 किलोमीटर लंबी नई रेल लाइन बिछाई जाएगी।
रीवा के रहने वाली हर्षिका सिंह ने मंडला कलेक्टर के रूप अपने उत्कृष्ट कार्य से इस कहावत को अक्षरशः साबित कर दिखाया है। इसके लिए उन्हें नई दिल्ली में प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के हाथों सम्मानित किया गया है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।